प्रियांका चाहर चौधरी के बर्दे सेलिब्रेशन एक महिना पहले से ही शुरू हो गए हैं फैंस ने अभी से उनको बधाईयां देने शुरू कर दी हैं और इसी बीच उनको मिला है एक खास स्पेशल विश उनका बर्दे भले ही आउगस्ट में आने वारा हो लेकिन जुलाई के महिने से ही उनके बर्दे की तयारियां शुरू हो गई है उनके फैंस ने कहीं न कहीं वो तयारियां शुरू कर दी है इस बात को खुद प्रियांका ने अपने इंस्टेग्राम पर शेयर किया है तो चलि अले ही Big Boss 16 की वो विनर ना रही हो लेकिन अभी भी जब Big Boss 16 को याद किया जाएगा तो प्रियांका का नाम ना आए ऐसा हो नहीं सकता। उसके बाद से ही लगतार फैंस उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट का वेट कर रहे हैं हाला कि प्रियांका अभी तक किसी भी बड़े प्रोजेक्ट में नजर नहीं आई है लेकिन इंस्टाग्राम पर अपने डेली लाइफ से जोड़ी हर अपडेट अपने फैंस के साथ उसके बाद सभी डिटेल्स इस बात कर रिप्लाइ करते हुए प्रियांका चहर चौधरी ने भी लिखा कि शायद मेरा बड़े कुछ ज्यादा ही जल्दी शुरू हो गया है वेल थैंक्स लव्लीज प्रियांका चहर चौधरी की बात करें तो इन दिनों वो अपनी डांस प परफॉर्मेंसेज और अपनी प्रैक्टिस में लगी है कहीं ऐसा तो नहीं कि प्रियांका किसी डांस रियालिटी शो में नजर आने वाली हो आपको बता दें बैक टू बैक प्रियांका चहर चौधरी ने काफी खुबसूरत डांस पोजिस और अपने डांस वीडियो को शे ऐसा पहली बार हुआ था बिग बॉस के घर से आने के बाद जब प्रियांका चहर चौधरी को लेकर नेगिटिव कॉमेंट्स सामने आ रहे थे प्रियांका भी खुद ये देखकर काफी हैरान थी उनके इंस्टेग्राम पोस्ट पर काफी सारे मीन कॉमेंट्स भरे पड़े फिलाल बात करें उनके इस पोस्ट की तो प्रियांका ने तो बता दिया है कि उनका बर्ड़े थोड़ा सा पहले शुरू हो गया है लेकिन दोस्तों आपको बता दे है जल्दी प्रियांका चहर चौधरी का बर्ड़े आने वाला है ऐसे में हर किसी को इंतजार है अंकित और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अगर आपी वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर फॉलू करें